और दूसरा यज्ञ का खेल ये है देव आत्माओं के आवाहन का। संसार में तीन तरह की आत्माएं हैं, देव आत्मा, दुष्ट आत्मा और सिंपल आत्मा। साधारण आत्माओं का जन्म शरीर छोड़ने के पश्चात तुरंत हो जाता है, क्योंकि उसके कर्म और प्रारब्ध के हिसाब से अगर पुण्य थोड़ा है तो उसके इच्छा के अनुसार घर मिलता है। मंत्री बनने की इच्छा है और नहीं बन पाए और पुण्य है तो मंत्री के घर में पैदा हो जाते हैं, तो उनको चांस मिलता है मंत्री प्रधानमंत्री बनने का। ये दुनिया की रीति है, आप अनुभव कर सकते हैं। ठीक वैसे ही क्रिकेटर बनने की इच्छा थी, अगर पुण्य है, बिना पुण्य के नहीं, तो आप क्रिकेटर के घर में पैदा होते हैं। एक्टर बनने की इच्छा है और पुण्य है तो एक्टर के घर में पैदा होते हैं। अमीर बनने की इच्छा है और पुण्य है तो किसी अमीर के घर में पैदा होते हैं। लेकिन जो दुष्ट आत्मा है और जो श्रेष्ठ आत्मा है, इनको जन्म लेने में जल्दी भी हो सकता है और हजारों साल भी लग सकते हैं, क्योंकि दुष्टों को भी उनके लायक घर नहीं मिल पाता। उनको इंतजार करना पड़ता है कि जाते ही दुष्टता करने का इंतजाम हो। और श्रेष्ठ देव आत्माओं को भी इंतजार करना पड़ता है कि श्रेष्ठ माँ मिल जाए, घर मिल जाए। मान लीजिए जन्म जन्म का कोई साधु है और ऊपर है और उसको घर चाहिए, वो जन्म जन्म तक तपस्या किया, साधना की, सिद्धि हासिल किया, ज्ञान हासिल किया, फिर से जन्म लिया। साधारण माँ क्या कहेगी, हमारा बच्चा है, अब ए बी सी डी पढ़ो, अब ये खाओ, मांसाहार भी करो, नहीं खाएगा तो पीटेगी, तो उस घर में रहेगा वो। इसलिए अब आप देखेंगे कि धार्मिक बच्चे जल्दी ही मर जाते हैं, छोटी उम्र में वो वापस चले जाते हैं। तो कहती इतना धार्मिक था, भगवान ने अत्याचार कैसे कर दिया? अत्याचार नहीं किया, वो अपनी मर्जी से वापस चला गया, उसको ये घर पसंद नहीं आया। तो दो विज्ञान है, एक तो ये दुष्ट आत्माएं हवा में रहती हैं, क्योंकि शरीर छोड़ने के बाद हर व्यक्ति जीव जिंदा ही रहता है, जिसे हम आत्मा कहते हैं, और बीत गया है, फिजिकल बॉडी नहीं है, वो प्रेजेंट नहीं है वर्ल्डली लाइफ में, सांसारिक जीवन में, इसलिए हम क्या कहते हैं, भूत हो गया। भूत को हिंदी में किसको कहते हैं भूत? पास्ट को, जो बीता हुआ काल है उसको भूत कहा जाता है। इसलिए आत्मा शरीर छोड़ दे तो उसको भूत कहा जाता है। हर आत्मा भूत ही है, मतलब बीता हुआ ही है, लेकिन अब उस भूत में कैटेगरी अलग अलग है कि दुष्ट है तो डाइन, चुड़ैल, डाकिन, साकिन, पिशाच, प्रेत, ये कैटेगरी है उनके कर्मों के हिसाब से। और श्रेष्ठ है तो उसी भूत को देवता है, पीतर है, एंजल है, ऐसे नाम से हम बोलते हैं। और ये जो भूत प्रेत टाइप है, ये इतने अतृप्त होते हैं, इतने भटके हुए होते हैं कि कमजोर लोगों का सहारा लेते हैं और अपने इच्छाओं की पूर्ति कराते हैं। लेकिन देव आत्मा बिना बुलाए नहीं आती। यज्ञ का विज्ञान देव शक्तियों, देव आत्माओं को बुलाने का विज्ञान है और बुलाकर भोजन कराने का विज्ञान है। कहते हैं देवाधीनम जगत सर्वा मंत्राधीनम देवता। देवताओं के अधीन सारी दुनिया होती है और मंत्रों के अधीन देवता होते हैं। जैसे कोई श्रेष्ठ अतिथि है, कोई मंत्री है, कोई प्रधानमंत्री है, कोई बड़े हैं, उनको जब बुलाते हैं तो हम निमंत्रण पत्र देते हैं, तिथि फिक्स करते हैं और सजावट करते हैं, इंतजाम करते हैं और जब आते हैं तो उनको स्वागत, सत्कार, फूल माला ये सब करते हैं। और फिर दूर से आते थे पहले तो रथ में, घोड़ा गाड़ी में आते थे तो धूल मिट्टी लग सकता था, इसलिए उनको स्नान भी करवाते थे, नए वस्त्र भी देते थे। और वस्त्र धारण करने के पश्चात जनेऊ, पुष्प, फिर भोजन। भोजन के पश्चात हम क्या करते थे, उनसे क्षमा मांगते थे कि हमसे कोई त्रुटि हो तो क्षमा करिएगा, और आखिरी में और एक उपहार फूल देते थे। जाते समय वो भी कहते थे कि हमारे लायक कोई बात हो तो आप बोलिएगा। जैसे अतिथि बोलते हैं ना कि किसी मिनिस्टर को अपने घर आपने बुला लिया, सब स्वागत सत्कार किया, तो जाते जाते वो जरूर बोलेगा कि हमारे लिए कोई काम होगा तो बताइएगा। ठीक वैसे ही देवता जाते जाते बोलते हैं कि हमारे लायक बताओ, तो आप कहते हैं कि सर्वे भवन्तु सुखिनः, सबके कल्याण के लिए कीजिए और हमारे लिए भी कर दीजिए। पूरा यज्ञ का साइंस ऐसे ही चलेगा। अभी हम एक एक कर्मकांड कराएंगे, आप देखेंगे कैसे होता है। पानी का कटोरी हाथ में लीजिए और एक फूल लीजिए। साधनादि पवित्रीकरणम, सभी सामानों पे आप जल छिड़केंगे थोड़ा जब हम मंत्र बोलेंगे। ओम पुनाति ते परिश्रुतग्वं सोमग्वं सूर्यस्य दुहिता वारेण सस्वतातन। ॐ पुनन्तु मा देवजनाः पुनन्तु मनसा धियः पुनन्तु विश्वभूतानि जातवेदः पुनीहिम। ॐ यत्ते पवित्रमर्चिसि अग्ने विततमन्तरा ब्रह्मतेन पुनातु मा। ॐ पवमानः सोऽद्यनः पवित्रेण विचर्षणि यः पोता स पुनातु मा। ॐ उभाभ्यं देव सवितः पवित्रेण सवेन च मां पुनीहि विश्वतः।
मंगलाचरणम। यज्ञ सर्वश्रेष्ठ कार्य है। कहते हैं यज्ञ वही श्रेष्ठतमा कर्म। यज्ञ से बड़ा श्रेष्ठ कार्य दुनिया में कुछ भी नहीं है। या यूं कहें कि समस्त श्रेष्ठ कार्य यज्ञ ही है। तो यज्ञ करने वालों को देवता प्रसन्न होते हैं, आशीर्वाद देते हैं, तो हम उनके तरफ से आपका स्वागत करते हैं। ओम भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवा गुंसस्तनुभिर्वसेमहि देवहितं यदायुः। पवित्रीकरणम। देव शक्तियां पवित्रता प्रिय है। धर्म का मूल पवित्रता है और धर्म का शिखर भी पवित्रता है। हम जप करें, तप करें, उपवास करें, तीर्थाटन करें या जल चढ़ाए, कुछ भी करें, हिमालय में जाके बैठे रहें, सबका सार यह है कि हृदय पवित्र होना चाहिए। अगर पवित्र हो गए तो फिर किसी भगवान को ढूंढने की जरूरत नहीं, भगवान तो अंदर ही बैठा है, हम ही बाहर घूम रहे हैं। एक बार एक आदमी सेठ जी को बहुत पैसा हो गया, दुनिया का सबसे पैसा वाला हो गया, तो जितने चमचे थे उन्होंने कहा कि दुनिया का सब कुछ तो आपके पास है, तो अब क्या खरीदेंगे आप? तो एक काम करो, आप भगवान पा लीजिए। भगवान भी लोग खोजते हैं, आप भी ढूंढ लीजिए, कहीं से भगवान ले लीजिए। तो कहाँ मिलेगा? काशी, मथुरा, वृंदावन, हरिद्वार, द्वारका, पुष्कर, प्रयागराज, सभी जगह गए, लेकिन भगवान नहीं मिले। भगवान के बारे में बताने वाले लोग मिले, लेकिन भगवान नहीं मिले। तो उन्होंने पूछा कि भगवान कहाँ मिलेंगे? तो किसी ने बताया कि आप कलकत्ता चले जाइए, वहां ठाकुर रामकृष्ण परमहंस नाम के एक संत रहते हैं जो काली माता से बात करते हैं। वहां गया, मन में ये भाव था कि जो भगवान से बात करता हो वो संत तो बहुत बड़ा मठाधीश होगा, बहुत सोना चांदी पहने होगा, सोने के सिंहासन पे बैठता होगा, बहुत सारे चेले होंगे आसपास। लेकिन जब गए तो बगीचे में देखा एक बुजुर्ग आधी धोती पहने हुए फूल तोड़ रहा है। तो बोला, माली, ठाकुर रामकृष्ण परमहंस यहीं रहते हैं? तो बोले, हाँ मैं ही हूं, आदेश करिए। अच्छा अच्छा तुम ही हो, मैंने सुना है कि काली माता तुमसे बात करती है। बोले हाँ करती है। तो एक काम करना, मैं तो बहुत व्यस्त आदमी हूं, जब माँ आए तो मेरे पास भेज देना। तो ठाकुर ने कहा कि भेज दूंगा तेरे पास जब माँ आएगी तो।
लेकिन तुम अपना पता दे के जाओ। तुम अपना पता दे के जाओ। तो उसने अपने घर का पता दिया। बोले, ये तो तेरे घर का पता है, तेरा पता किधर है? तो उसने फिर अपने ऑफिस का पता दिया। बोले, ये तो तेरे ऑफिस का पता है, अपना पता बताओ। थक गया वो आदमी पता दे दे के, तुम कहाँ रहते हो? ये तो तुम्हारा शरीर जहां जाता है आता है वो बताया तुमने, तुम किधर हो? चरणों में गिर के रोने लगा कि ठाकुर मुझे मेरा पता मालूम नहीं। तो ठाकुर ने कहा कि भगवान को बुलाने के लिए, माँ को पुकारने के लिए बहुत बड़े उत्सव की जरूरत नहीं, बहुत बड़े बाजा बजाने की जरूरत नहीं, बहुत बड़े पंडाल लगाने की जरूरत नहीं, और न कहीं ढूंढने और खोजने की जरूरत है। जरूरत है अपना पता जानने की। अपना पता जान लोगे जिस दिन, तो अपने घर पहुंच जाओगे, माँ वहीं बैठी है, वो तो कहीं गई ही नहीं, तेरे अंदर ही बैठी है। अपना घर पहुंच जा, तू बहुत दुनिया में भटक रहा है। तो पवित्रता जब आती है तो हम अपने आप में पहुंचते हैं। और समस्त धर्म के कर्मकांड, तपस्या के साधनों का मूल यही है कि हम पवित्र हो जाएं। इसलिए संत कबीर कहते हैं, कबीरा मन निर्मल भया, जैसे गंगा नीर, पाछे पाछे हरि फिरत कहत कबीर कबीर। अगर पवित्रता आ गई तो भगवान आपके पीछे पीछे जाएंगे, आपको भगवान के पीछे नहीं जाना है। और ये भी कहते हैं कि मेरा सुमिरन हरि करे मैं पाऊं विश्राम। अगर भगवान पवित्र आप हो गए तो आपका सुमिरन वो करेगा, अब आपको क्या करना। तो अब एक कर्मकांड करेंगे हम। यूं तो सब लोग स्नान करके आए हैं, मन में ये विचार भी आम लोगों के आता होगा कि जब नहा के आए तो थोड़े से जल छिड़कने से क्या हम पवित्र हो जाएंगे? जरूर हो जाएंगे, क्योंकि उस नहाने के पानी का भी महत्व था, लेकिन मंत्र शक्ति से ओतप्रोत इस जल का विशेष महत्व है। मंत्र के प्रभाव से जल एक विशेष शक्तिशाली हो जाता है और नेगेटिव सारे हम ऊर्जा दूर कर देता है। दूसरी बात, according to law of attraction, हम जो सोचते हैं और जो बोलते हैं वही हो जाते हैं। जब रोज रोज हम कहेंगे कि हम पवित्र हो रहे हैं तो एक दिन हो ही जाएंगे। इसलिए हर पूजा में पवित्रीकरण, ये षटकर्म करवाया जाता है कि ये फ्यूचर में नहीं हम बोल रहे हैं कि एक दिन हम होंगे, या पास्ट में नहीं बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं कि हम हो रहे हैं। ये कंटिन्यूअस टेंस में है कि हम अभी पवित्र हो रहे हैं। तो आप एक दिन पवित्र हो ही जाएंगे, रोज रोज संकल्प लेंगे तो। तो अब अभी एक बार करेंगे, लेफ्ट हैंड में, बाएं हाथ के हथेली में एक चम्मच जल लीजिए, पानी लीजिए सभी लोग, और दाहिने हाथ के से उसे ढक लीजिए। मंत्र बोलने के साथ आप भावना करेंगे कि मंत्र इसे अपने शरीर पे छिड़केंगे और भाव करेंगे कि मंत्र से ओतप्रोत जल की वर्षा के साथ पवित्रता का वास हमारे अंदर हो रहा है।
चलिए। ओम अपवित्र पवित्रो वा सर्वावस्थां गतोपि वा यः स्मरेत् पुंडरीकाक्षं स वायाभ्यंतर शुचि ओम पुनातु पुंडरीकाक्षः पुनातु पुंडरीकाक्षः पुनातु। आचमनम। शरीर की पवित्रता के लिए हमने ये कर दिया, लेकिन मन, कर्म और वचन ये तीनों का बैलेंस होना चाहिए। तो यहां हम कह रहे हैं कि मन, वाणी और अंतःकरण, कि हम सोचें अच्छा वही जीवन बनाएगा, और जो सोचेंगे वही हम बोलेंगे तो हमारा वातावरण बनाएगा, हमारा संबंध बनाएगा और जीने में सुविधा करेगा। और संवेदना हृदय में हो, अंदर हम कुछ कलुषित न भर के रखें, यही यज्ञ सिखाता है। तो जल ले लीजिए एक चम्मच और तीन बार पीना है। एक बार मन पवित्र हो रहा है ये भाव करके, दूसरी बात वाणी हमारी बोली पवित्र हो रही है, और तीसरी बार अंतःकरण पवित्र हो रहा है। वाणी ही है जो हमारे हृदय के स्तर का परिचय कराती है। हम क्या है वो हमारे बोलने से पता चलता है। इसे पी लीजिए। ओम अमृतोपस्तरणमसि स्वाहा, ओम अमृता पिधानमसि स्वाहा, ओम सत्यम यशः श्रीमयि श्रीश्रिताम स्वाहा। तो चर्चा ये हो रही थी कि वाणी की इसमें जो इमोशनल कॉसेंट होता, आईक्यू के बाद ईक्यू होता है आजकल, उसका बेस क्या है? उसका बेस ये है कि मन, कर्म और वचन, ये तीनों में आप कितने परफेक्ट हैं, और तीनों में और इमोशन भी आपका कितना है, संवेदना आपकी कितनी है, माइंड कितना कूल है और उसको कैसे व्यवहार में थॉट को लाते हैं, और आपकी बोली, बोलने में आप कितने परफेक्ट हैं। आप बोल के लड़वा रहे हैं या बोल के झगड़ा संभाल रहे हैं, बोल के अपना काम बना रहे हैं कि अपना काम ही बिगाड़ ले रहे हैं, और बाद में आप बोलते हैं हम तो ऐसे ही हैं, हमसे ये हो ही जाता है, तो आप परफेक्ट आदमी नहीं हैं। जो आपका ईक्यू चेक होता है वहीं से पता चलता है कि आपका थॉट किस लेवल पे है, आप उस थॉट को एक्सप्रेस कैसे करते हैं, और आपका एक्शन और इमोशन आपका कितना है। क्योंकि आप जो कार्य कर रहे हैं उसमें संवेदना आपकी है या नहीं, आप रिजिड तो नहीं है किसी बात के लिए, आप अपना एक थॉट लिए हुए हैं और उसी पे अड़े हुए हैं, उसके साथ संवेदना, कंपेशन आपका कितना है कि उसका पूरे समाज का, व्यक्ति का इस हमारे कर्म से भले ही हमको नुकसान हो रहा है लेकिन कल्याण हो रहा है या नहीं, तब आप परफेक्ट आदमी होंगे। आप इंटेलिजेंट है, पहले इंटेलिजेंट चेक किया जाता था, अभी इमोशनल कॉसेंट कहते हैं कि आपका इमोशन से पर्सनालिटी समझ में आएगी, नहीं तो आपका इमोशन डिस्टर्ब है तो आप मेंटली डिस्टर्ब आदमी हैं।
आपकी पर्सनालिटी, आप पढ़े लिखे हैं, बहुत पैसा है, धन है, लेकिन आप ग्रेट पर्सनालिटी नहीं है। इंडिया के पर्सनालिटी शब्द को अगर ठीक से समझेंगे, इंग्लिश शब्द में ये शब्द जो आया है परसोना से बना है। परसोना का मतलब होता है मास्क, मुखौटा। आपका मुखौटा सुंदर है तो आप ग्रेट पर्सन है। तो कैसे पहले, अब यहाँ भी चेंज हो गया, अब वेस्टर्न जो वेस्ट में भी अब स्थिति बदल गई, लेकिन पहले इतने ही मानते थे आपका बिल्डिंग अच्छा है, जूता अच्छा ब्रांडेड है, घड़ी ब्रांडेड है, आपका हेयर स्टाइल अच्छा है, बॉडी फिट है, आप सुंदर बोलते हैं, आप ग्रेट पर्सनालिटी वाले हैं। लेकिन हिंदुस्तान ने इसको कभी नहीं माना। क्यों? वहाँ कहा कि आप ज्ञानी हैं, आप संवेदनशील हैं, तो आप ग्रेट पर्सनालिटी हैं। आपका बिल्डिंग नहीं है, झोपड़ी में रहते, फिर भी अगर ज्ञानी है तो आप ग्रेट पर्सनालिटी। यही कारण है कि भारत ने कभी भी राजकुमार सिद्धार्थ को नहीं पूजा। जब त्याग दिया महल, बुद्ध बन गए, तब उनकी पूजा की। कभी भी हिंदुस्तान ने वर्धमान राजकुमार को नहीं पूजा। जब कपड़ा भी त्याग दिया, महावीर हो गए, तब उनको पूजा। भारत ने हमेशा कबीर और रैदास को पूजा है, गुणों को पूजा है। बोलिए यज्ञ भगवान की। प्राणायाम। प्राण जीवन में बहुत जरूरी है। बिना प्राण के हम मुर्दा होते हैं। कम प्राण हो तो बीमार होते हैं, प्राण ही निकल जाए तो लाश बन जाते हैं। और महाप्राण है, अगर प्राण अधिक है उसी को महापुरुष जबरदस्त आदमी कहा जाता है, जो हर विपरीत परिस्थिति को भी सामना करता है। कभी ये नहीं कहता कैसे काम करें, ये लोग नहीं करने देते, यहाँ विघ्न बाधा, वहाँ विघ्न बाधा, बहुत परेशानी है, जिंदगी नरक बनी हुई है। प्राणवान आदमी एक्सेप्ट करते हैं हर चैलेंज को। और कभी भी हर आदमी को याद रखना चाहिए कि अगर आप शिखर पे पहुँचना चाहते हैं, महान बनना चाहते हैं, तो संसार के विघ्न बाधाएँ आपके लिए एक सीढ़ी है। जो भी महान बने हैं उसी सीढ़ी पर चढ़ के गए हैं। आप सोचते हैं कहीं और से चले जाएँगे तो आप कोने में पड़े रहिए, आप साधारण आदमी बने रहिए और मुर्दे जैसी जिंदगी जी लीजिए। अगर महान बनना है तो चैलेंज स्वीकार करना पड़ेगा, नहीं कर सकते तो साइड हो जाइए। और उस चैलेंज को स्वीकार करने के लिए प्राण चाहिए। तो प्राण कहाँ से आएगा? भगवान ने प्राण दिया है। जितना आप ग्रहण कर लें, लंबी सांस लेनी चाहिए, गहरी सांस लेनी चाहिए और नियमित उपासना करनी चाहिए, गायत्री मंत्र का जप करना चाहिए। उसके पहले ये चारों कर्मकांड करना चाहिए।
रोज प्राणायाम इसी बहाने आपका तीन चार बार हो जाएगा। तो आप प्राणवान हो जाएँगे, आपके चेहरे पे तेज आएगा, आँखों में तेज आएगा, आपके बोली में तेज आएगा। तो रोज प्राणायाम करना चाहिए और कोविड 19 जैसे वायरस से आप ऐसे ही बचे रहेंगे अगर स्ट्रांग रहेगा आपका लंग्स और इम्यून सिस्टम प्राणायाम से मज़बूत होता है। वैक्सीन का मतलब क्या? इम्यून को मज़बूत करना। तो आप प्राणायाम करके इम्यून मज़बूत कर चुके हैं। जैसे भारत में बहुत लोगों को आया कोरोना, आया और गया पता ही नहीं चला, वो इतने प्राणायाम करते हैं कि फ़र्क ही नहीं पड़ा, थोड़ा एक छींक छाक आके चला गया। लगभग लोगों को हुआ लेकिन उनको कुछ नहीं बिगाड़ पाया। तो कमर सीधी करें, दोनों हाथ गोदी में रखें, एक साधारण सा प्राणायाम आपको कराते हैं। धीरे धीरे गहरी सांस लेंगे, अर्थात डीप ब्रीदिंग करेंगे, इनहेल करेंगे और अंदर रोकेंगे और फिर धीरे धीरे निकालेंगे। इसमें खास बात हवा लेना और छोड़ना नहीं है, उसके साथ संकल्प लेते समय सोचना यह है कि पूरे वातावरण में, आकाश में ब्लू कलर का, नीले रंग के प्राण भरा हुआ है और उस प्राण को हम अंदर ले रहे हैं। अंदर जब रोकेंगे तो भावना करना है कि हमारे शरीर के रोम रोम में, कण कण में प्राण भर रहा है, हम प्राणवान हो रहे हैं, आनंद मिल रहा है, बीमारी रोग सब दूर हो रहा है। फिर निकालेंगे तो निकालते समय देखना कि कचड़ा, काले काले पाप, दुर्गुण सब चले गए और बाहर रोक देना है और बाहर रोक के भाव करना है कि लौट के वापस नहीं आएँगे। ओम भू ओम भुव ओम स्वः ओम महा ओम जन ओम तप ओम सत्यम तत्सवितुर्वरेण्यम आपो ज्योतिरसोमृतम ब्रह्म भूर्भुवः स्वः ओम।